दोस्तों, आपको याद ही होगा इसराइल ने सिक्स डे वार के दौरान इजिप्ट के अंदर घुसकर इजिप्ट के फाइटर जेट्स को पार्किंग कंडीशन में ही ध्वस्त कर दिया था, जिससे इसराइल की बहुत बड़ी जीत हुई थी। तो दोस्तों, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान ने भी वही चाल चलने की कोशिश भारत से की है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। पाकिस्तान ने भारत के फाइटर जेट्स को पार्किंग कंडीशन में ही उड़ा देने की साजिश रची। हालांकि ये साजिश फेल हो गई, लेकिन ये बहुत गंभीर मामला है। दोस्तों, आप वीडियो को एकदम एंड तक जरूर देखते रहिए, मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें इसमें बताने वाला हूँ। और हमारी सेना का हौसला अफजाई करने के लिए नीचे कॉमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, बात है कल रात की। जम्मू में स्थित एयरफोर्स का जो स्टेशन है वहां पर दो धमाके होते हैं। जी हाँ, एक धमाका होता है रात को एक बजकर सैंतीस मिनट पर, तो दूसरा धमाका ठीक पाँच मिनट के बाद यानी एक बजकर बयालीस मिनट पर होता है। दोस्तों, पहले बहुत असमंजस की स्थिति थी कि भला यह हमला किया किस माध्यम से है, लेकिन दोस्तों जम्मू Kashmir के डीजीपी दिलबाग सिंह जी ने इस बात की पुष्टि कर दी है कि इस हमले के लिए आतंकियों ने ड्रोन का इस्तेमाल किया था। यहाँ तक की संभावनाएं जताई जा रही हैं कि ये कोशिश पाकिस्तान की तरफ से ही की गई थी। जी हाँ, क्योंकि दोस्तों इस हमले में जो इस्तेमाल किए गए ड्रोन थे वो ड्रोन पाकिस्तान ने China से खरीदे थे। इतना ही नहीं, ये ड्रोन्स 20 किलो तक का पेलोड भी ले जाने में पूरी तरह से सक्षम है और फुल कैपेसिटी के साथ ये 25 किलोमीटर का ट्रैवल भी कर सकते हैं। तो कहीं तो कहीं ना कहीं इस तरह की साजिश को अंजाम पाकिस्तान ने ही दिया है। वैसे दो संदिग्ध लोगों को इस मामले को लेकर गिरफ्तार कर लिया गया है, पूछताछ जारी है, जल्दी ही कोई सबूत हमारे हाथ लग जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पाकिस्तान एक और एयर स्ट्राइक मांग रहा है। मेरे को ऐसा ही लग रहा है क्योंकि दोस्तों भारत के ऊपर आज तक ऐसा कोई भी हमला नहीं हुआ, ना पाकिस्तान की तरफ से ना China की तरफ से, कि जिसमें भारत के किसी मिलिट्री बेस को या एयर बेस को इस तरह से ड्रोन अटैक से उड़ाने की कोशिश की गई हो। और दोस्तों ऑफिशियल्स की तरफ से इस बात की पूरी तरह से संभावनाएं जताई जा रही है कि इन आतंकियों के निशाने पर हमारे फाइटर जेट्स ही थे जो कि उस समय स्टेशन पर खड़े थे। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि ये हमले कोई ज़्यादा कारगर साबित नहीं हुए, क्योंकि एक जमीन पर गिर गया और जो दूसरा धमाका हुआ था उससे स्टेशन की छत के ऊपर एक होल सा बना दिया है। आप ये स्क्रीन पर देख रहे होंगे, छत के अंदर एक होल दिखाई दे रहा होगा, ये उसी अटैक से हुआ था। लेकिन अगर नुकसान हो जाता और ये हमला अगर फाइटर जेट्स के ऊपर हो जाता तो यकीन मानिए दोस्तों भारत को दिक्कतें हो सकती थी, बड़ा तगड़ा नुकसान हो सकता था। इसके लिए भारत ने पूरी तरह से सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों कल की ही बात है, एयरफोर्स की तरफ से वेस्टर्न कमांड के ऊपर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया था। एयरफोर्स को निर्देश दे दिए गए थे कि वेस्टर्न कमांड पर जितने भी हमारे सुरक्षा के उपकरण हैं, अटैक उपकरण हैं, उन सभी को पूरी तरह से रेडी टू वॉर रखा जाए। यानी कोई ना कोई इंटेलिजेंस इस तरह की एयरफोर्स को मिली होगी कि पाकिस्तान की तरफ से कोई हमला हो सकता है भारत के ऊपर, और उसके बाद फिर इस तरह की घटना कहीं ना कहीं दाल में काला है। दोस्तों इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या मानना है, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।